बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये स्पेशल वीडियो class 9th का आपका जो science का सब्जेक्ट है बच्चों, यानी कि विज्ञान का, इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि कल यानी कि 5 अक्टूबर 2024 को science का आपका जो mid term का एग्जाम है बच्चों, ये होने वाला है। ठीक है, तो आपके कल के पेपर की तैयारी के लिए हम लोग अपना एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सैंपल क्वेश्चन पेपर है विद सॉल्यूशन के साथ, इसी को डिस्कस कर रहे थे। तो ये वीडियो हमारे इसी पेपर की पार्ट नंबर थ्री की वीडियो रहने वाली है, जिसमें हम बाकी का जो पेपर बच गया है हमारा, उसको बहुत अच्छे से सॉल्व करके समझने वाले हैं। ठीक है, अगर अभी तक आपने इस पेपर के बाकी के दो वीडियोस को नहीं देखा है तो लिंक आपको यहाँ पे मैं आई बटन में दे दूंगा उन दोनों ही वीडियोस का, आप सारे बच्चे वहां से जाके जरूर से देख लेना। बाकी आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं बच्चों, लेकिन उससे पहले आप सभी बच्चों को एडवांस में ही आपके नाइन्थ क्लास के science के कल के mid term के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। अच्छे से पेपर करना बच्चों, ठीक है। तो आओ एक बार प्रैक्टिस करते हैं और उससे भी पहले एक बार पेपर का पैटर्न समझते हैं। ठीक है, चाहे आप इवनिंग शिफ्ट में हो या फिर मॉर्निंग शिफ्ट में, पेपर आपका तीन घंटे का आएगा और ये अस्सी नंबर का आएगा। ठीक है, रही बात पेपर के पैटर्न की, तो इसमें टोटल जो है आपके पांच खंड होंगे, खंड नंबर का, खंड खा, खंड गा, खंड घा और ये आपका पांचवा खंड। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 39 होंगे। अब देखो कैसे कैसे क्वेश्चन होंगे, तो खंड का में 20 होंगे वास्तुनिष्ठ प्रकार के क्वेश्चन एक एक नंबर के, यानी कि इसमें कुछ क्वेश्चन तो आपके एमसीक्यू वाले होंगे और कुछ क्वेश्चन आपके वन मार्क्स वाले होंगे। ठीक है, जो कि मैं आपको पहले ही समझा चुका हूं। फिर छह अति लघुत्तरीय प्रश्न होंगे बच्चों दो दो नंबर के, यानी कि पेपर में आपके दो नंबर के छह क्वेश्चन आएंगे, जो कि आपको मैं समझा चुका हूं। फिर यहाँ पे हमारा खंड गा रहेगा, जिसमें सात हमारे लघुत्तरीय प्रश्न होंगे बच्चों तीन तीन नंबर के, यानी कि तीन नंबर के टोटल हमारे सात क्वेश्चन आने वाले हैं। ठीक है, फिर खंड घा रहेगा, तीन दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे बच्चों पांच पांच नंबर के, यानी कि पांच नंबर के टोटल तीन क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे। फिर पांचवा खंड होगा जिसमें तीन क्वेश्चन होंगे बच्चों स्रोत आधारित, और ये रहेंगे चार चार नंबर के, यानी कि चार नंबर के तीन क्वेश्चन। ठीक है, तो खंड का हो गया और खा हो गया। ये मैं बच्चों पार्ट वन की वीडियो में आपको पहले ही समझा चुका हूं। पार्ट वन का लिंक आपको आई बटन में दे दूंगा, देख लेना, ठीक है, और डिस्क्रिप्शन में भी। अब जो हम ये पार्ट टू को डिस्कस करेंगे बच्चों, इसमें गा घ ना इन सभी को समझ लेंगे, तीन नंबर के क्वेश्चन, पांच नंबर के, चार नंबर के, इन सभी को। ठीक है, तो आओ शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो अपने पेपर के पैटर्न को यहाँ से देख लीजिए। सेक्शन ए में आपके 20 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे वन मार्क्स के। सेक्शन बी में सिक्स क्वेश्चन होंगे वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के टू मार्क्स के। सेक्शन सी में सेवन शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन होंगे थ्री मार्क्स के। सेक्शन डी में थ्री लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स होंगे फाइव मार्क्स के। और सेक्शन डी में डी नहीं ई है बेसिकली ये, ठीक है, ये डी नहीं ई है, ओके। सेक्शन ई में आपके थ्री क्वेश्चन होंगे सोर्स बेस्ड और ये रहेंगे तीन मार्क्स के, सॉरी चार मार्क्स के, क्वेश्चन तीन है बेसिकली, ओके।
Are you ready for that? शुरुआत करें बच्चों। देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पेपर का जो सेक्शन नंबर सी है वो क्वेश्चन नंबर 27 से शुरू होता है, ठीक है। अब इससे पहले मैं आपको क्वेश्चन पेपर शुरू करूं, आपको मैं दिखा देता हूं कि पिछली वीडियोस में हमने क्या-क्या डिस्कस किया था, ठीक है। देखो पिछली वीडियो में हमने जो हमारा सेक्शन नंबर ए था इसको हमने बहुत अच्छे से पूरा का पूरा समझ लिया था, जिसमें हमारे एमसीक्यू बेस्ड वगैरह क्वेश्चन थे, ठीक है, एक एक नंबर वाले जो क्वेश्चन थे, इन सभी को मैं आपको सॉल्व करके पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। अब जैसे कि वेट अ मिनट, यहाँ पे हमारा सेक्शन बी आया था जिसमें दो दो नंबर के क्वेश्चन थे और सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। ये सब कुछ मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ। अब हमारा जो आज की इस वीडियो से शुरू होगा वो रहेगा सेक्शन नंबर सी से, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं बच्चों। तो सेक्शन सी में हमारा पहला क्वेश्चन है 27। ये क्या कहता है, 3 नंबर का क्वेश्चन है बच्चों कि यहाँ पे कहा गया है चाय बनाने के लिए, ठीक है, चाय को बनाने के लिए आप जिन चरणों का उपयोग करेंगे उन्हें लिखिए। सिंपल सी बात है, आपको चाय पीनी है, आपको चाय बनानी है, ठीक है, तो आप जिन चरणों का उपयोग करेंगे वो लिखने हैं। लेकिन एक ट्विस्ट है, जो आप चरण लिखेंगे उसमें आप विलयन, विलायक, विलेय, विलेय, अघुलनशील, छानना, अवशेष, ऐसे जो शब्द हैं इनका आपको उपयोग करना है, ठीक है। सेम यही क्वेश्चन आपका इंग्लिश मीडियम में इस तरीके से रहेगा कि write the steps you should use for making tea, but use the words solution, solvent, solute, dissolve, soluble, insoluble, filtrate and this, uh, reside, residue. अब एक एक करके इनके आंसर को देखते हैं। तो मैं आपके लिए आंसर की निकाल लेता हूँ एक बार। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी सेवन है, है ना। हाँ देखो, ये देखो बच्चों, आपके लिए सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने लिख रखी हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो पहला चरण रहेगा पानी उबालना, और पानी क्या है बच्चों, पानी रहेगा विलायक, ठीक है। उसके बाद चाय की पत्तियां, तो चाय की पत्तियां बेसिकली पानी में मिलाई जाएंगी तो ये होगी विलेय, और चीनी भी पानी में मिलाई जाएगी तो ये भी विलेय हो जाएगा, ठीक है। अब विलयन बनने दीजिए, यानी कि हमने जो है गैस पे एक बर्तन चढ़ा दिया, पानी डाल दिया, यानी कि विलायक हो गया हमारा हमारा उसमें, ठीक है। चाय की पत्तियां डाल दी हमने और चीनी डाल दी, तो ये दोनों विलेयक हो गए। अब इन दोनों को मिलने दीजिए थोड़ी देर गैस पे, ठीक है। चाय बन गई हमारी। अब क्या करेंगे, छान कर अवशेष निकालेंगे, ठीक है। जैसे कि चाय की पत्तियां होगी, अदरक होगी, इलायची होगी, इनको हम निकालेंगे तो ये हमारे अवशेष निकल जाएंगे। छना हुआ भाग बनी हुई चाय होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना छानना ये आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं और इंग्लिश में भी सेम पॉइंट आपके यहाँ पे आ जाएंगे बच्चों, ठीक है। अब इसमें एक आधे पॉइंट जैसे यहाँ पे और भी दिए हुए थे ना, लाइक अघुलनशील हो गए, ठीक है। अघुलनशील में आप अदरक डाल आ, लिख सकते हैं, अदरक जो है वो नहीं घुलेगी इसमें, ठीक है, छानने के बाद में निकल आती है चीज़ें, ओके।
उसके बाद अब यहाँ पे एक अथवा दिया गया है कि एक घोल में 320 मिलीग्राम पानी में 400 ग्राम सामान्य नमक होता है। सिंपल सी बात है, एक घोल बनाया गया, ठीक है, जो कि तकरीबन 320 मिलीग्राम पानी का है। अब इतने में चा-, 40 ग्राम नमक पाया जाता है। तो विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत के द्वारा द्रव्यमान के रूप में आपको इसकी सांद्रता ज्ञात करनी है, ठीक है। तो आओ बच्चों इसकी सांद्रता निकालते हैं अच्छे तरीके से, कैसे निकलेगी। तो सांद्रता निकालने के लिए हमें एक फॉर्मूला का उपयोग करना है। वेट अ मिनट, पहले इंग्लिश में भी इसे समझ लो। क्वेश्चन क्या है, a solution contains four, uh, forty gram of common salt in three twenty gram of water. Calculate the concentration in items of mass by mass percentage of the solution. अब देखो आपको जिस तरीके से कैलकुलेट करना है वो इंग्लिश में यहाँ लिखा हुआ है, हिंदी में कैसे लिखा हुआ है कि विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत सांद्रता निकालने के लिए हम एक सूत्र का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो द्रव्यमान निकालने के लिए सूत्र क्या हो जाएगा, विलेय का द्रव्यमान और विलेय का द्रव्यमान प्लस विलायक का, ठीक है। अब इसी तरीके से हम इसका द्रव्यमान निकालेंगे, ठीक है। तो द्रव्यमान कैसे निकालेंगे बच्चों, पहले तो विलेय की, विलेय का द्रव्यमान कितना दिया हुआ है, 40 ग्राम, तो यहाँ पे हमारा 40 ग्राम आ गया, ठीक। उसके बाद में विलेय का द्रव्यमान प्लस में विलायक का द्रव्यमान, तो इसको हमने ऐड कर दिया, फिर करेंगे इंटू हंड्रेड। तो पहले तो हम जोड़ देंगे, 40 बटे में कितना आ जाएगा 360। तो हम क्या करेंगे, पहले 0 से 0 को काट देंगे नीचे वाले से, और इस 10 की मल्टीप्लाई इस 40 में कर देंगे। फिर 36 को 400 से इंटू कर देंगे, कितना, ठीक है, अ, 36 को 400 से जब हम काटेंगे तो कितना निकलेगा यहाँ पे 11.11। तो क्या द्रव्यमान निकलेगा बच्चों, 11.11 निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आएगा, 11.11। ओके बच्चों, तो आंसर मिल गया आपको, कैसे निकालना ये भी समझ गए ना। चलिए अब है क्वेश्चन नंबर 28। इसमें पूछा गया बच्चों, अमीबा अपना भोजन कैसे प्राप्त करता है, उपयुक्त चित्र के द्वारा बताइए। बच्चों अमीबा का चित्र बनाना बहुत ही आसान है, आपकी किताब में दिया हुआ है, एक रोटी जैसा बना देना है, उसमें कहीं कहीं पे थोड़े से गोले बना देने हैं, बस अमीबा बन गया, ठीक है। तो how does an amoeba obtain its food, explain with suitable diagram. तो डायग्राम तो आप अपनी बुक से भी देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर क्या है बच्चों, कि अमीबा जो है ना, ये भोजन को फेगोसाइटोसिस नामक प्रक्रिया के द्वारा प्राप्त करता है। किसके? फेगोसाइटिस, अ, फेगोसाइटोसिस नामक प्रक्रिया के द्वारा। कैसे? यह अपने छद्मपाद को भोजन कणों के चारों ओर फैलाता है, यानी कि इसका जो एरिया होता है ना उसको ये चारों ओर फैला देता है, और जो जितना इसके एरिया में आ जाता है उसे निगल लेता है और एक खाद्य रिक्तता बनाता है। रिक्तता के अंदर भोजन को पचाया जाता है और अवशोषित करता है। इसी तरीके से भोज जो अमीबा है वो अपना भोजन प्राप्त करती है।
ठीक है, तो आपका आंसर ये हो जाएगा। और इसको अगर आपको बहुत ही ईजी तरीके से समझना है तो आप अपनी जो किताब है ना उसमें एक डेफिनेशन दी गई है, वो मुझे याद नहीं आ रही अभी, उस डेफिनेशन को पढ़ लेना बहुत ही आसान है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 29 क्या कहता है कि निम्नलिखित के नाम बताओ, आपको यहाँ पे नाम बताने हैं। ठीक है, जैसे कि पहला क्वेश्चन है, वह ऊतक जो हमारे मुंह की आंतरिक परत को बनाता है। ठीक है, the tissue that forms the inner lining of our mouth. तो उस ऊतक का क्या नाम है बच्चों? उस ऊतक का नाम है, ये देखो, एपिथेलियल ऊतक, इंग्लिश में आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, वह ऊतक जो मनुष्य में मांसपेशियों और हड्डियों को जोड़ता है, तो उस ऊतक का नाम है बच्चों टेंडस, टेंडन कह सकते हैं या फिर टेंडस कह सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वह ऊतक जो पौधों में भोजन का परिवहन करता है, tissue that transport food in plants, तो उस ऊतक का नाम है बच्चों फ्लोएम। ठीक है, ये वाला। फिर यहाँ पे चौथा क्वेश्चन, वह ऊतक जो हमारे शरीर में वसा को जमा करता है, tissue that stores fat in our body, तो उसका नाम है बच्चों वसा ऊतक। ठीक है, एडिपोज टिश्यू। अगला क्वेश्चन, एक द्रव मैट्रिक्स के साथ संयोजी ऊतक बनाता है, तो connective tissue with a fluid matrix, तो कौन बनाता है वो? वो होता है ब्लड, यानी कि हमारा रक्त। और सबसे आखिरी बच्चों कि मस्तिष्क में मौजूद ऊतक, ठीक है, tissue present in the brain, it is called nervous tissue, यानी कि तंत्रिका ऊतक। तो हर एक पॉइंट के लिए कौन-कौन से ऊतक जिम्मेदार हैं वो मैंने आपको यहाँ पे अच्छे से बता दिए। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पे थर्टी। अब थर्टी में हमसे ये कहा गया है कि धारीदार, आरेखित और हृदय की मांसपेशियां, तीन पॉइंट हैं, धारीदार, आरेखित और हृदय की मांसपेशियां, इनके बीच में उनकी संरचना और शरीर में साइट स्थान के आधार पर अंतर बताइए। सेम क्वेश्चन इंग्लिश में रहेगा, differentiate between striated, unstriated and cardiac muscle on the basis of the of their structure and site location in the body. तो इन तीनों को अच्छे से समझते हैं बच्चों। देखो इंग्लिश में अगर आप देखना चाहो तो यहाँ पे है striated muscles, unstriated muscles and आपका कार्डियक मसल। ठीक है, हम इसको हिंदी में समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं धारीदार मांसपेशियों के। ठीक है, धारीदार मांसपेशियों को हम कंकाल मांसपेशी भी कहते हैं, क्योंकि ये स्वैच्छिक मांसपेशियां होती हैं जिनमें हल्के और गहरे गहरे जो बैंड होते हैं, जो धारियां होती हैं, ये पाई जाती हैं। और कंकाल मांसपेशी है, अर्थात ये हड्डियों से जुड़ी होती हैं और शरीर की गति में मदद करती हैं। अगर धारीदार मांसपेशियों में कहीं सूजन आ जाती है, कहीं चोट लग जाती है, तो गति हम नहीं कर पाते हैं। ठीक है, उसके बाद आरेखित मांसपेशियां, इन्हें हम चिकनी मांसपेशियां भी कहते हैं, ठीक है। ये अनैच्छिक होती हैं और इनमें धारियां नहीं होती हैं। ये हमारे शरीर के आंतरिक भाग जैसे कि पेट हो गए, आंत हो गए, इनकी दीवारें पाई जाती है। तभी तो कहते हैं कि आंत में जो है कुछ खाना फंस गया है, कोई कीड़ा फंस गया है या फिर कोई दिक्कत हो गई आंत में, है ना। तो ये आरेखित मांसपेशियों की कमी की वजह से होता है। उसके बाद हृदय मांसपेशियां, ये अनैच्छिक मांसपेशियां होती हैं, होती तो खैर धारीदार है लेकिन हृदय में ही पाई जाती हैं केवल। और किस लिए पाई जाती हैं ये? क्योंकि ये रक्त को पंप करती हैं। अब रक्त को पंप करती हैं ना, इसीलिए इसमें धारीदार पाई जाती है, क्योंकि अगर धारीदार नहीं होंगी तो ये ब्लड का जो सर्कुलेशन है वो कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं हृदय मांसपेशियों की। अब यही क्वेश्चन इंग्लिश में भी आप देख सकते हैं, वैसे तो मैंने समझा दिया आपको। चलिए ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी। अब थर्टी वन में क्या कहता है बच्चों कि अब ध्यान से देखना, इस क्वेश्चन को पढ़ना है पहले तो। क्वेश्चन में कहा गया है एक स्थिर स्थिति से शुरू करते हुए राहुल अपनी साइकिल को 30 सेकंड में सिक्स एम एस वन के वेग को प्राप्त करने के लिए पैडल मारता है, ठीक है। तो सबसे पहली स्थिति क्या हो गई, उसने पैडल मारा, ठीक है, और स्थिति क्या है उसकी, 30 सेकंड में सिक्स एम एस माइनस वन, ये हो गया उसका वेग। फिर इस तरीके से वो ब्रेक लगाता है, वो चलता रहा चलता रहा, फिर उसने एकदम से अचानक ब्रेक लगाई और ब्रेक लगाने का जो वेग है अगले पाँच सेकंड में साइकिल की संख्या घटकर कितनी हो गई, चार मिनट पर सेकंड, ठीक है। दोनों स्थितियों में साइकिल के त्वरण को ज्ञात करना है। साइकिल का जो त्वरण है पैडल मारने में और ब्रेक मारने में, दोनों ही स्थिति में आपको बताना है। तो आओ बच्चों इसको ज्ञात करते हैं। इंग्लिश मीडियम के बच्चे आप चाहें तो इसको यहाँ से समझ सकते हैं, लिखा हुआ है। मैं आपको सीधा इसका आंसर हिंदी में पहले समझाता हूँ। देखो ओके, तो हिंदी में पहले आप इसे यहाँ पे समझो। पहला मामला फर्स्ट स्टेप है पैडलिंग का, दूसरा है ब्रेक लगाने का, ठीक है। तो हमारा जो है ना प्रारंभिक वेग यह है जीरो मीटर। पैडल मारने के लिए प्रारंभिक वेग क्या है, जीरो, क्योंकि अभी साइकिल उसने शुरू की ही है एक तरीके से, ठीक है। अंतिम वेग क्या है, जब उसने अपनी जो परफेक्ट एक गति वो प्राप्त कर ली थी छः मीटर पर सेकेंड। समय कितना लगा उसको, समय लगा है तीस सेकेंड। तो अब हमें निकालने हैं त्वरण, तो त्वरण निकालेंगे तो इस तरीके से हम अपना फॉर्मूला लगाएंगे और इस फॉर्मूला को लगाने के बाद हमारा आंसर आएगा जीरो पॉइंट टू, ठीक है। दूसरा मामला है ब्रेक लगाने का। तो ब्रेक जब इसने लगाई तो उस समय इसका प्रारंभिक कितना था, छः मीटर, ठीक है, लेकिन अंतिम वेग कितना हुआ, चार मीटर पर सेकेंड, और समय लगा इसको पाँच सेकेंड। तो यहाँ पे त्वरण जो है वो माइनस में हो जाएगा इसका, कि इसको कम मतलब बेसिकली ज़्यादा टाइम लग गया है ना, zero minus zero point metre square इस तरीके से।
तो यहाँ पे ऋणात्मक का मतलब मंदन है एक तरीके से, यानी कि निगेटिव इंडिकेट्स डिक्लेरेशन, गति कम है इसको दर्शाता है। ओके, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 31। और इसी 31 के अथवा में और क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति संभव है और इनमें से प्रत्येक के लिए एक उदाहरण भी दीजिए। जैसे कि एक स्थिर त्वरण के साथ एक वस्तु लेकिन शून्य वेग के साथ, यानी कि क्या बताना है आपको, an object with a constant acceleration but with a zero velocity. तो इसको कैसे समझेंगे, तो आओ समझा देते हैं। देखो हम कहेंगे कि हाँ भाई ये स्थिति संभव है। कौन सी वाली स्थिति, कि एक स्थिर त्वरण के साथ एक वस्तु लेकिन शून्य वेग के साथ में होती है, ये संभव है। कैसे है, उदाहरण, एक कार को, एक कार जो है ये लाल बत्ती पर रुकी हुई है, जब चालक एक्सीलेटर को दबाता है तो कार में एक निरंतर त्वरण उत्पन्न होता है, ठीक है। मतलब कि अभी कार चली नहीं है, अभी जैसे एक्सीलेटर दबाया है वैसे वो गति पाने की अवस्था में है, जबकि वह आगे बढ़ने के लिए तैयार है, लेकिन तब तक इसकी गति शून्य है जब तक बत्ती हरी नहीं हो जाती। वो एक्सीलेटर दबा के रखेंगे, जैसे ही बत्ती हरी होगी फटाफट से एकदम 180 की स्पीड पे भागेगी, ठीक है, 80 की 60 40 जो भी स्पीड है उस स्पीड पे भागेगी, ठीक है। तो ये स्थिति संभव है बच्चों कि एक स्थिर त्वरण के साथ एक वस्तु लेकिन शून्य वेग के साथ में। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे, एक वस्तु एक त्वरण के साथ गति करते हुए लेकिन एक समान गति के साथ में, यानी कि an object moving with an acceleration but with uniform speed, ठीक है। तो इसको कैसे समझेंगे बच्चों कि एक वस्तु जो है ना एक त्वरण के साथ गति कर तो रही है लेकिन एक समान गति के साथ। तो आओ इसको भी संभव करते हैं, मतलब इसको भी देखते हैं। तो हाँ भाई ये स्थिति भी संभव है। कैसे, जैसे एक उपग्रह जो कि कक्षा में है, ठीक है, एक उपग्रह जो अपने नॉर्मली उसमें साइकिल में है, एक निश्चित गति से चल रहा है, लेकिन यह पृथ्वी की ओर लगातार आकर्षण के कारण त्वरण कर रहा है। यानी कि वो लगातार गति क्यों कर पा रहा है, क्योंकि पृथ्वी की वजह से इसको गुरुत्वाकर्षण बल मिल रहा है, आकर्षण मिल रहा है, इस वजह से। यदि त्वरण इसकी दिशा में बदलता है जबकि इसकी गति समान रहती है, ठीक है, त्वरण जो है इसकी दिशा में बदल जाएगा लेकिन गति समान है, इसीलिए तो ये कहा गया है, ठीक है। तो बी का आंसर ये हो जाएगा। अब सबसे आखिरी वाली क्या कहती है, लंबवत दिशा में त्वरण के साथ एक निश्चित दिशा में गतिमान वस्तु, ठीक है। तो लंबवत दिशा में त्वरण के साथ एक निश्चित दिशा में गतिमान वस्तु कैसे इसका एग्जांपल लेंगे, तो हम बोलेंगे हाँ ये भी पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है, एक रोलर कोस्टर जो लूप के शीर्ष पर है क्षैतिज रूप से चल रहा है, लेकिन गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर कार्य करता है, यानी कि इसकी गति के लंबवत, तब गुरुत्वाकर्षण के कारण होने वाला त्वरण रोलर कोस्टर को क्षैतिज गति के प्रति लंबवत दिशा में कार्य करता है। तो हाँ, ये स्थिति भी संभव है बच्चों, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 32 के। अब 32 में देखिए बच्चों, 3 नंबर का हमारा क्वेश्चन क्या कहता है कि प्रत्येक के लिए उपयुक्त उदाहरणों के साथ न्यूटन की गति के नियमों को संक्षेप में समझाइए। तो describe in brief the Newton's law of motion with suitable example for each. तो कैसे लिखेंगे इसका आंसर, आ जाइए। सबसे पहला first law, law of inertia, second law, फिर यहाँ पे आपका थर्ड लॉ। इन तीनों को आप पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में आपको मैं समझा देता हूँ। सबसे पहले बच्चों, पहला नियम जड़त्व का नियम। ये कहता है कि कोई भी वस्तु तब तक विश्राम की स्थिति में या समान गति में रहती है जब तक उस पर कोई बाहरी बल नहीं लगाया जाता। एग्जाम्पल के लिए, जैसे एक मेज पे रखी हुई किताब है, वो तब तक स्थिर है जब तक कि उसे धक्का नहीं दिया जाता, यानी कि जब तक कोई हवा नहीं चलती है, जब तक कोई उसको उठा नहीं लेता है, तब तक वो स्थिर है। तो ये होता है जड़त्व का नियम। दूसरा है, दूसरा नियम ये कहता है किसी वस्तु का त्वरण उस पर कार्य करने वाले बल के समानुपाती और द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जैसे कि एक हल्की वस्तु एक भारी वस्तु की तुलना में तेजी से त्वरित होती है, ठीक है। अगर मान लेते हैं एक, एक किलो की कोई चीज है, ठीक है, वहीं दूसरी चीज है मान लेते हैं 100 ग्राम की, तो इसमें जो सबसे तेजी से गति करेगी वो कौन सी करेगी, सबसे तेजी से 100 ग्राम वाली गति करेगी, ठीक है। दीवार, दीवार समान बल से वापस धक्का देती है, तो वही चीज है, नहीं नहीं नहीं, ये वाला दोनों पर समान बल लगाया जाता है, ये चीज है, ठीक है। उसके बाद तीसरा नियम क्या कहता है कि हर क्रिया के लिए एक समान और विपरीत क्रिया, यानी कि जो भी क्रिया की जाती है उसकी विपरीत और समान प्रतिक्रिया जरूरी होती है। जैसे कि आप जब दीवार को धक्का देते हैं तो दीवार समान बल से आपको भी धक्का देती है, है ना। कुछ ये एग्जाम्पल्स हैं जिससे आप यहाँ पे लिख सकते हैं। पहला है जड़त्व का नियम, दूसरा ये नियम है और तीसरा आपका ये वाला आ जाता है। तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में आपको मैंने पहले ही दिखा दिया है, यहाँ से पढ़ सकते हो। चलो अब 3 नंबर का आखिरी क्वेश्चन है बच्चों कि आप कैप्चर फिशिंग, मैरीकल्चर और जलीय कृषि, इनमें कैसे अंतर करेंगे। तो how do you differentiate between capture fishing, mariculture and aquatic, क्या बोलते हैं इसको, जलीय कृषि बेसिकली, ठीक है, एक्वाकल्चर। तो आओ इसको भी समझ लेते हैं तीनों पॉइंट को। देखो पहले इंग्लिश में यहाँ पे देख लेंगे बच्चे कि कैप्चर फिशिंग क्या होती है, ठीक है, मैरीकल्चर क्या होती है और एक्वाकल्चर क्या होता है। ओके, अब इन तीनों को हिंदी में समझो। कैप्चर फिशिंग, प्राकृतिक जल निकायों जैसे कि समुद्र, नदियां, झील, तो इन सभी में मछली पकड़ने की प्रक्रिया को कैप्चर फिशिंग बोला जाता है। बहुत ही सिंपल है। मैरीकल्चर क्या है? तो मैरीकल्चर जलीय कृषि की एक शाखा है जिसमें समुद्री जीवों को खुले समुद्र या समुद्र के बंद क्षेत्र में पाला जाता है, जैसे कि केकड़े हो गए, ठीक है, या फिर मगरमच्छ वगैरह हो गए, डॉल्फिन्स हो गई, इन सभी को। फिर आता है जलीय कृषि, तो नियंत्रित वातावरण जैसे कि तालाब, टैंक, इन सभी में जलीय जीवों जैसे मछली, ठीक है, क्रस्टेशियंस, जलीय पौधे, इन सभी की खेती की जाना। जैसे आपने गांव वगैरह में देखा होगा ना कि तालाब होता है तो हमें बहुत सारी मछलियां छोड़ दी जाती है बच्चे से, छोटे छोटे से, और एक टाइम पे फिर उन्हीं की तादाद लाखों में हो जाती है, फिर उनको बेसिकली ट्रेड भी किया जाता है उनका। तो इसी को बोलते हैं जलीय कृषि। जल से संबंधित जीव और पौधों की कृषि करना जलीय कृषि होता है। तो तीनों ही संबंधित है जलीय, मतलब एक प्रकार से ऐसी कृषि के बारे में जो जल से संबंधित है, ठीक है। तो कैप्चर फिशिंग, मैरीकल्चर और जलीय कृषि, समझ गए अच्छे तरीके से। सेम क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में आप दोबारा से चाहो पढ़ सकते हो, मैंने आपको बता रखा है हिंदी में तो अच्छे तरीके से। ओके, तो एक बार सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या आपको सेक्शन नंबर सी के जो मैंने तीन नंबर के आपके सात क्वेश्चन थे समझाए, आपको समझ में आ गया अच्छे तरीके से? सारे के सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और जिस भी बच्चे ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है, फटाफट से लाइक करो इस वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दो। और हाँ, आप सभी बच्चे हमारे नाइन्थ क्लास का जो टेलीग्राम ग्रुप है उसे जरूर ज्वाइन करो। टेलीग्राम पे जाइए, वहाँ पे सर्च कीजिए जे एस के नाइन्थ क्लास, ठीक है, इस तरीके से सर्च करना और जो ग्रुप आएगा आप उसको ज्वाइन कर लेना। इंपॉर्टेंट नोट्स, पीडीएफ और लिंक वगैरह हम आपको देते रहते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं सेक्शन नंबर डी की तरफ। अब देखिए सेक्शन नंबर जो हमारा डी है इसमें कैसे कैसे क्वेश्चन होंगे, पांच नंबर के, और बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन क्वेश्चन होंगे पांच नंबर के। तो आओ बच्चों ध्यान से समझते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कहता है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कौन कौन से प्रश्न है? सबसे पहला प्रैकरियोटिक और यूकैरियोटिक, इन कोशिकाओं के बीच में अंतर बताइए। और दूसरा पादप, पादप कोशिका और जंतु कोशिका, इसमें अंतर बताइए। वैसे देखो क्वेश्चन क्या लिखा है कि आप पादप कोशिका जंतु कोशिका में किस प्रकार अंतर विभेदित करेंगे, अंतर करेंगे, बस सिंपल सा डिफरेंस बताना है दोनों में। तो चार के बारे में आपको यहाँ पे व्याख्या करनी है। कौन कौन सी? प्रैकैरियोटिक, यूकैरियोटिक कोशिका, फिर पात, पादप कोशिका और जंतु कोशिका, इनके बारे में आपको बताना है। तो आओ बच्चों एक एक करके दोनों को समझते हैं। तो देखो ये रहे, पहले हिंदी में समझेंगे फिर आपको इंग्लिश में बता दूंगा। यहाँ पे है प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं। प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं कैसे होती हैं? वास्तविक केंद्रक नहीं होता है इनका, यानी कि जो वास्तविक केंद्र है वो नहीं होता, इनका न्यूक्लाइड होता है बेसिकली, ठीक है। कोशिकांग झिल्ली से ये घिरे नहीं होते हैं जैसे कि बैक्टीरिया।
फिर आते हैं यूकैरियोटिक कोशिकाएं। तो वास्तविक केंद्र झिल्ली से घिरा हुआ होता है, कोशिका झिल्ली से घिरे होते, घिरे हुए होते हैं। उदाहरण पशु और पौधों की कोशिकाएं। ठीक है, तो पहला डिफरेंस आपको किसके बारे में समझ में आया, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। क्या डिफरेंस है? प्रोकैरियोटिक का अपना कोई वास्तविक केंद्रक नहीं होता है, लेकिन यूकैरियोटिक का केंद्रक झिल्ली होती है। प्रोकैरियोटिक कोशिका झिल्ली से घिरे नहीं होते हैं, जबकि यूकैरियोटिक घिरे हुए होते हैं। प्रोकैरियोटिक का एग्जाम्पल है बैक्टीरिया और प्रोकैरियोटिक का एग्जाम्पल है पशु और पौधे। अब बारी आती है दूसरे वाले पॉइंट की, जो हमारा इसमें बी वाला था ना, इस वाले की, जो कि है पादप कोशिकाएं और जंतु कोशिकाएं। ठीक है, तो पादप कोशिका जंतु कोशिका में क्या डिफरेंस है? पादप कोशिकाएं बेसिकली ये सभी कोशिका भित्ति, क्लोरोप्लास्ट और बड़े रिक्तिक, रिक्तिकाएं होती हैं, लेकिन जंतु कोशिकाएं इनमें कोशिका भित्ति और क्लोरोप्लास्ट नहीं होते हैं और रिक्तिकाएं छोटी होती हैं या फिर ना के बराबर होती हैं। तो ये डिफरेंस है पादप और जंतु कोशिकाओं में। सेम यही क्वेश्चन आप इंग्लिश मीडियम में यहाँ से देख सकते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल्स क्या होते हैं और यूकैरियोटिक सेल्स क्या क्या होते हैं। ठीक है, और उसके बाद जो प्लांट सेल्स हैं और एनिमल सेल्स हैं इसके बारे में क्या क्या पॉइंट है वो भी यहाँ से देख सकते हो। ठीक है, तो सेम मैंने आपको दिखा दिया है। एक बार इंग्लिश में आप चाहो तो इस क्वेश्चन को पढ़ लो कि what are the difference between prokaryotic and eukaryotic cell and how will you differentiate a plant cell from an animal cell, इस तरीके से। ठीक है, अब इसी क्वेश्चन में हमें बच्चों एक अथवा दे दिया गया है कि अगर आपको ना ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है, इनमें अंतर करना नहीं आता है, तो आप ये नीचे वाला कर लो। इसमें भी आपको अंतर ही करना है। कौन कौन से अंतर? ये कहता है स्क्लीडेन और स्वान के द्वारा प्रस्तुत किए गए विर्चोव द्वारा समझाया गया जो कोशिका सिद्धांत है, ठीक है, इसको आपको बताना है। दूसरा, समपरासारी विलयन, अल्पपरासरण विलयन, मतलब अल्पपरासरण जो दाबी विलयन है ये, और अति परासरण दाबी विलयन, इन तीनों के बीच में डिफरेंस बताना है। ठीक है, तो आओ बच्चों ध्यान से समझ लेते हैं एक बार इन सभी को। देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, कोशिका सिद्धांत जिसे मध्य 19वीं शताब्दी में मैथियस स्लाइडन और थियोडोर स्वान के द्वारा प्रस्तुत किया गया, इसमें निम्नलिखित बातें कही गई। सबसे पहली बात ये गई कि ये कही गई कि सभी जीवित जीव एक या अधिक कोशिकाओं से बना हुआ है। एक कोशिका से बना हुआ जीव केवल एक ही है, वो है अमीबा। ठीक है, सभी जीव जीवित या एक या फिर मतलब जो जीवित है ना वो एक या एक से अधिक कोशिकाओं से बने होते हैं। कोशिका हमारे जीवन की मूलभूत इकाई होती है। सभी कोशिकाएं पूर्व स्थापित कोशिकाओं से उत्पन्न होती हैं, जिसे रुदोल्फ विचरो ने आगे स्पष्ट किया है। तो रुदोल्फ जो विचरो है उन्होंने क्या कहा, उनका योगदान इस बात पर जोर देता है कि नई कोशिकाएं मौजूद कोशिकाओं के विभाजन के माध्यम से बनती हैं, जो कोशिकाएं प्रजनन और विकास को समझने में मौलिक होती हैं।
ठीक है, तो ये था आपका यहाँ पे मेन आंसर। अब जो इसका दूसरा क्वेश्चन था, ये वाला विलियन वाला, आई थिंक इसका आंसर नहीं लिखा गया मैंने, वेट अ मिनट, ठीक है, क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी फोर है ना, हाँ ठीक है, इस बी वाले का आंसर यहाँ पे बच्चों ये रहा, देखो क्या क्या पूछा गया यहाँ पे हम पे, यहाँ पे हमसे पूछा गया है, ये देखो आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक और हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, ये पूछा गया है ना, तो इन सभी को देखते हैं। तो पहले आइसोटोनिक समाधान, ठीक है, आइसोटोनिक समाधान का घोलन सामग्री कोशिका के अंदर की घोलन सामग्री के समान होता है, ठीक है, यानी कि ये जो आइसोटोनिक समाधान होते हैं इनकी घोलन की सामग्री जो है ये कोशिका के अंदर की घोलन की सामग्री के समान होता है। अब कोशिका के अंदर या बाहर पानी का कोई नेट प्रवाह नहीं होता है, जिससे कोशिका का आकार और आकृति बनी रहती है, जैसे सामान्य नमकीन समाधान ये। फिर हाइपोटोनिक समाधान क्या होता है? हाइपोटोनिक समाधान का घोलन सामग्री कोशिका के अंदर की घोलन सामग्री से कम होता है, ठीक है, इसमें पानी कोशिका के अंदर जाता है जिससे वह फूल जाता है और संभावित रूप से फट यानी कि लाइसिस सकती है, और एग्जाम्पल है आसुत पानी। फिर आता है हाइपरटोनिक समाधान। तो हाइपरटोनिक समाधान का घोलन सामग्री कोशिका के अंदर घोलन सामग्री से बहुत अधिक होता है। अब जब ये अधिक होगा तो पानी कोशिका से बाहर निकलेगा, जिससे कोशिका का संकुचन हो सकता है, जैसे कि उच्च नमक सांद्रता वाला समाधान, ठीक है। तो ये तीन है बच्चों, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक। इन्हीं को हिंदी में अगर देखें तो हिंदी में कहते हैं समप समपसारी विलयन, अल्प परासरण दाबी विलयन और अति परासरण दाबी विलयन, ठीक है। तो ये समपारी हो गया, ये दूसरा वाला क्या था आपका, ये अल्प वाला हो गया, ठीक है, और ये अति वाला हो गया। इस तरीके से सेम ही क्वेश्चन इंग्लिश में रहेगा, आइसोटोनिक सॉल्यूशन, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन और हाइपो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। इस तरीके से आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है बच्चों। तो I hope समझ में आ गया होगा अच्छे तरीके से। चलिए, तो दोनों ही क्वेश्चन आपको मैंने समझा दिए हैं। अब बारी आती है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की। अब थर्टी फाइव में देखो बच्चों, हमें कई क्वेश्चन दिए गए हैं, इनका हमें आंसर करना है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, गर्म शुष्क दिनों में कूलर अधिक ठंडा क्यों रहता है? ठीक है, तो जब ज़्यादा गर्मी वगैरह होती है तो इस समय कूलर ज़्यादा ठंडा क्यों रहता है, क्या रीज़न है? ठीक है, तो यहाँ से पढ़ सकते हैं कि why does a desert cooler cool better on a hot dry day. ठीक है, तो क्यों होता है? तो देखो, मरुस्थली कह लो या फिर आ, ये कह लो कि जो कूलर होते हैं, ठीक है, मरुस्थलीय चाहो तो ना भी याद करो चल जाएगा, बस ये याद रखना कि कूलर गर्म और शुष्क दिनों में अधिक प्रभावी होते हैं क्योंकि कम आर्द्रता पानी के कारण वाष्पीकरण के दर को बढ़ा देती है। गर्मियों में क्या होता है कि कम आर्द्रता होती है, तो कम आर्द्रता जो है ये पानी के वाष्पीकरण की दर को बढ़ा देती है, जिसकी वजह से जब पानी वाष्पित होता है तो यह आसपास की हवा से गर्मी अवशोषित करता है, जिससे कमरे में ठंडी हवा फैलती है। यह प्रभावी कूलिंग प्रक्रिया मरुस्थलीय कूलरों को गर्म और शुष्क जलवायु के जलवायु के लिए आदर्श बनाती है। ठीक है, तो गर्मियों में कूलर क्यों ठंडे रहते हैं? क्योंकि जो पानी है, ठीक है ना, इसमें वाष्पीकरण की मात्रा बढ़ जाती है, तो पानी वाष्पित हो जाता है और आसपास की हवा से गर्मी को अवशोषित करते कमरे में ठंडी हवा को फैला देता है, इसलिए। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है बच्चों कि गर्मियों में जो घड़े का जल होता है ये ठंडा क्यों होता है भाई? गर्मियों में जो मटका होता है ना, मटका, वो ज़्यादा ठंडा क्यों होता है? तो इसके भी कई कारण है बच्चों। यहाँ से चाहो इंग्लिश में आप पढ़ लो, how does water kept in earthen pot matka become cool during summer. तो क्यों होता है बच्चों? देखो, दरअसल होता यह है कि गर्मियों में मिट्टी के घड़े में रखा गया पानी ठंडा इसलिए होता है क्योंकि घड़े का छिद्रयुक्त संरचना होती है। घड़ा जो है मटका, ये एक छिद्रयुक्त संरचना होती है। जैसे जैसे पानी दीवारों के माध्यम से रिसता है, जैसे जो मटका की जो परत है ना, बाहरी और अंदरी परत, ठीक है, बाहरी और भीतरी परत, तो इन दोनों दीवारों से पानी जो है रिसता रहता है और ये वाष्पित हो जाता है। और जब ये वाष्पित होता है तो अंदर के शेष पानी से गर्मी को अवशोषित कर लेता है और यह ठंडक प्रभाव चारों ओर हवा में बढ़ाता है, जिससे मिट्टी के घड़े गर्म मौसम में पानी को ठंडा रखने में प्रभावी होते हैं। मेन बात सिर्फ इतनी थी है कि वाष्पन की क्रिया की वजह से अंदर का पानी ठंडा हो जाता है और आसपास का वातावरण भी अच्छे अच्छा हो जाता है। ठीक है, और इंग्लिश में आप देख ही सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है पूरा क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन कि एसीटोन, पेट्रोल या फिर इत्र, इन सभी के डालने पर हमारी जो हथेली होती है ये ठंडी क्यों हो जाती है? क्या रीजन होते हैं कि एसीटोन, पेट्रोल या इत्र जब हम अपनी हथेली पे रखते हैं तो ये ठंडी हो जाती है? ठीक है, तो क्या क्या रीजन है बच्चों, आओ देखते हैं। इंग्लिश में लिखा रहेगा कि why does our our palm feed feel cold when we put some acetone और पेट्रोल और परफ्यूम ऑन इट। तो क्यों ठंडा होता है बच्चों फील, आओ देखते हैं। देखो, दरअसल जब हम अपनी हथेली पर एसीटोन, पेट्रोल या फिर परफ्यूम लगाते हैं तो ये तेजी से वाष्पित हो जाते हैं, बहुत तेजी से वाष्पित होते हैं, और वाष्पीकरण की प्रक्रिया के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो त्वचा की सतह से ये अवशोषित कर लेती है, जिससे कि उस एसीटोन, पेट्रोल या परफ्यूम, परफ्यूम का जो तापमान है इसमें गिरावट आ जाती है। अब यह गर्मी का अवशोषण एक ध्यान देने योग्य ठंडक प्रभाव पैदा करती है, जिससे कि हमारी हथेली इन वाष्पशील पदार्थों में संपर्क, पदार्थों से जो हमारा संपर्क होता है इसमें ठंडक महसूस करती है।
ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये वाला क्वेश्चन का आंसर था। ओके, अगला क्वेश्चन कि कप की अपेक्षा आप प्लेट में गर्म दूध या गर्म चाय जल्दी कैसे पी लेते हो? नॉर्मली आप चाय गिलास में या कप में पीते हो, लेकिन कभी आपको जल्दी जाना होता है कहीं तो जल्दी चाय पीनी होती है, जल्दी दूध पीना होता है, तो आपको प्लेट में ठंडा करके दिया जाता है। तो प्लेट में जब आपको जल्दी दिया जाता है तो ये आप जल्दी कैसे पी लेते हो? ठंडा हो जाता है ना, इसीलिए। तो ऐसा क्यों होता है? तो आओ देखो, why are we able to sip a hot tea और milk faster from a saucer rather than a cup. तो कैसे? देखो, हम चाय या दूध को तेजी से पी सकते हैं कप की, आ, प्लेट, आ, कप की अपेक्षा प्लेट से, क्योंकि इसका ब-, इसकी जो सतह है वो बड़ी होती है और बड़ी सतह की वजह से वाष्पीकरण के माध्यम से तेजी से ठंडा होने की अनुमति देता है। जब सतह बड़ी होती है ना तो जो हमारा पदार्थ है वो ज़्यादा फैलता है, तो सतह बड़ी, क्षेत्रफल बड़ा, पदार्थ बड़ा, तो इससे वाष्पीकरण तेजी से होता है। ठीक है, अब इस बड़े हुए सतह क्षेत्र से तरल का गर्मी खोने में मदद करती है, जिससे कि यह कप के मुकाबले जो प्लेट होती है उसमें जल्दी ठंडी हो जाती है। परिणाम स्वरूप हम इसको बिना जले हुए सुरक्षित पी सकते हैं। ठीक है, तो ये इसका मेन आंसर है। चलिए अब देखते हैं इसका आखिरी वाला कि गर्मियों में हमें कैसे कपड़े पहनने चाहिए। What types of clothes should we wear in summer. ठीक है, तो गर्मियों में हमें कैसे कपड़े पहनने चाहिए, तो ये देखो आप इंग्लिश में देख सकते हैं, what types of clothes should we wear in summer. English में यहाँ से देख लिया, हिंदी में अब यहाँ से समझो। देखो गर्मियों में हमें हल्के रंग वाले जो कपड़े होते हैं और ढीले कपड़े ये पहनने चाहिए, खास करके जो सूती हो या लिनन, अ, अ, जो लिनन वाले कपड़े होते हैं इनको पहनना चाहिए। ठीक है, क्यों भाई? क्योंकि ये हल्के रंग वाले कपड़े, ढीले ढाले कपड़े, सूती या लिनन वाले कपड़े, ये सामग्री जो है ना सारी की सारी वायु परिसंचरण की अनुमति देती हैं और साथ ही हमारे जब पसीना आता है हमको तो इसको अवशोषित करती हैं और शरीर को ठंडा रखने में मदद करती हैं। ढीले कपड़े अधिक गर्म होने से, अ, हमारे शरीर को रोकते हैं और गर्म मौसम में आराम देते हैं, जिससे ये गर्मियों के परिधान के लिए आदर्श विकल्प बनते हैं बच्चों। ठीक है, तो इस तरीके से आपके ये जितने भी पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ठीक है, ये वाले, और इनमें से क्वेश्चन आपके पेपर में पक्का आएगा, इस बात की तो गारंटी है, पक्का इनमें से पेपर आए, पेपर में आपके क्वेश्चन आएगा, तो इसको बहुत अच्छे से याद करके जाना। ठीक है, अब यहाँ पे एक थोड़ा सा मिस्टेक हो गया मुझसे। मिस्टेक ये हो गई कि बाकी के आपके जो क्वेश्चन रह गए हैं ना, क्वेश्चन नंबर 36, 37, 38 और 39, दरअसल टाइम की शॉर्टेज की होने की वजह से इन क्वेश्चंस को मैं बना नहीं पाया। बाकी इनके मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ, जैसे कि क्वेश्चन नंबर 36 है।
आपको निम्नलिखित तीन वस्तुएं एबीसी की दूरी समय ग्राफ को दर्शाती हैं। ग्राफ का अध्ययन करके निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। जैसे कि आपको ये ग्राफ यहाँ पे दे दिया गया है जिसमें एक तरफ है डिस्टेंस यानी कि दूरी, एक तरफ है टाइम यानी कि एक तरफ है आपका समय। तो इस ग्राफ का अध्ययन करते हुए आपको जो है ना इन चार क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो आप बच्चों इसको पढ़ लेना, ठीक है। मैं इसका आंसर जो है वैसे बना देता लेकिन टाइम की शॉर्टेज थी तो बना नहीं पाया। बाकी वैसे तो ऑलरेडी जितने भी हमारे क्वेश्चन थे इन सभी को मैंने बहुत अच्छे से आपको जो है ना यहाँ पे समझा दिया है बच्चों, ठीक है। जितने भी हमारे क्वेश्चन थे सभी को मैंने बहुत बढ़िया तरीके से आपको सॉल्व करके समझा दिया, फिर चाहे वो आपके मैथ वाले क्वेश्चन से क्यों ना हो, ठीक है। और जैसे ये देखो मैथ वाला क्वेश्चन था, ये भी मैंने आपको सॉल्व करके अच्छे से तरीके से समझा दिया। हिंदी इंग्लिश में भी इवन समझाया मैंने आपको, है ना। तो इस तरह से आज के इस पेपर को यहीं पे हम लोग एंड करते हैं और ये जो हमारी वीडियो थी आज की ये भी कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। तो आप सभी बच्चों को एक बार फिर से आपके नाइन्थ क्लास के, वेट अ मिनट, इसको हटा देते हैं, इसको बड़ा करते हैं, ठीक है। आप सभी को आपके नाइन्थ क्लास के science के mid term के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को। अच्छा पेपर करके आना, बहुत अच्छी तैयारी की हमने। बाकी अगर आपको सुबह एक लाइव क्लास चाहिए, सुबह सुबह सात बजे के आसपास, साढ़े छः बजे के आसपास, तो आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना, ठीक है। आप अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो हो सकता है तो आपके लिए मैं सुबह तकरीबन सिक्स थर्टी या फिर सेवन ए एम के आसपास, ठीक है, सिक्स थर्टी या फिर सेवन ए एम के आसपास आपके लिए एक लाइव लूँ, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो, ठीक है। बाकी मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आपका जो अगला एग्जाम होगा ना हिंदी का, उसके साथ। तब तक के लिए एग्जाम की तैयारी करो, ऑल द बेस्ट, अच्छे से पेपर करना। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।